नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस क्लास में। इस क्लास में भी हम कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लगातार हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। लाइव जो क्लासेस होती है वो सुबह आठ बजे और रात को साढ़े नौ बजे होती है। आप लोग करते हैं उन क्लासेस को। आ, इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्नों को करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि इन प्रश्नों के सही जवाब आपको आते होंगे। तो प्रक्रिया ये होगा कि मैं सवाल पढ़ूंगा, आप लोग वीडियो को देखते वक्त ही उसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखा करेंगे और आखिर में ये भी बताएंगे कि आपको कितने सवाल आते थे, ठीक है ना। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि आ, सिर्फ क्वेश्चन आंसर को हल कर लेना कभी तैयारी नहीं होता। तो अगर आपने कला को बिल्कुल नहीं पढ़ा है, केवल क्वेश्चन आंसर से तैयारी कर रहे हैं, तो ये तरीका ठीक नहीं है, इससे सफलता हासिल नहीं होगी। थ्योरी आपको एक बार कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा। तो आप खुद से अगर पढ़ पाएँ बहुत बेहतर है, नहीं पढ़ पाते अगर आपको मेरी भाषा समझ में आती है तो मेरा बैच चल रहा है, नीचे मेरा नंबर लिखा हुआ है छियानवे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस, इस पर आप संपर्क करके क्लास ज्वाइन कर सकते हैं या संपूर्ण नोट्स बुक करके अपने घर पर मंगा सकते हैं। पहला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन चित्रकार नहीं है? बड़ा इजी सवाल है। निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन चित्रकार नहीं है? आप जानते हैं अमृता शेरगिल बहुत बड़ी चित्रकार है, एम एफ हुसैन भी बहुत बड़े चित्रकार, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार भी बहुत बड़े चित्रकार है। अल्लाह रखा का नाम आपने चित्रकला में नहीं सुना होगा, तो इसलिए ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा, क्योंकि ये पूछ रहा है कौन चित्रकार नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला सवाल हम लोग देखेंगे, कला से संबंधित ग्रंथ हिमालय आर्ट किसके द्वारा रचित है? कला से संबंधित ग्रंथ हिमालयन आर्ट किसके द्वारा रचित है? अमृता शेरगिल नहीं, ये चित्रकार अच्छी थी लेकिन लेखनी में इनका कोई विशेष रुचि नहीं था। एम एफ हुसैन भी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं तो सही नहीं है। ऑप्शन यहाँ पर बचता है ये जेसी फ्रेंच। और जो ये एलिमिनेशन है साथियों ना, ये बहुत काम की चीज होती है। <coughs> जो वैकल्पिक परीक्षाएं होती हैं उसमें आप सही जानो या जानना तो अच्छी बात है, अगर आप सही जानते हो बहुत बढ़िया बात है। सही अगर नहीं जानते हो और अगर आप ये जानते हो कि गलत क्या है तो भी आप प्लस में रहते हो, क्योंकि यहां पर वस्तुनिष्ठता है, उत्तर एक ही सही है। यानी कि अगर आपने गलत को छांट लिया कि ये तो सही नहीं हो सकता है, तो आप सत्य के करीब यानी कि सही के करीब पहुंच जाते हैं। तो इसीलिए एलिमिनेशन को भी आप लोग लगाइए और एलिमिनेशन का गुण आपके अंदर डेवलप होगा विषय वस्तु पर अच्छे पकड़ से। हाँ, जब आप इन सबके सारे विकल्प के बारे में जानेंगे तभी तो आप एलिमिनेट कर पाएंगे। इसलिए मैं कहता हूं केवल क्वेश्चन आंसर नहीं, थ्योरी को भी आप लोग जरूर पढ़िए।
आगे देखेंगे, प्रसिद्ध सित्तनवासल की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? प्रसिद्ध सित्तनवासल की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? गुजरात में है, तमिलनाडु में है, मध्य प्रदेश में है या उत्तर प्रदेश में है? सित्तनवासल की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? सित्तनवासल की गुफा किस नदी के किनारे है? ये बड़ा डिस्प्यूटेड सवाल है, ठीक है ना, कावेरी और कृष्णा में। लेकिन जो इसका डिस्टेंस अगर आप भौगोलिक रूप से देखें, अब चूंकि भूगोल तो बदल नहीं जाता है, हाँ, हिमालय अगर उत्तर में है भारत के तो उत्तर में रहेगा, दक्षिण में थोड़े हो जाएगा, तो इसलिए भूगोल नहीं बदलता है। सित्तनवासल की गुफाएं भौगोलिक दृष्टिकोण से बिल्कुल ये कावेरी के निकट है, ठीक है ना, कावेरी के ये निकट स्थित है। सित्तनवासल की गुफाएं तमिलनाडु राज्य में है। कहां पर है साथियों? तमिलनाडु राज्य में है। ये गुफाएं किस धर्म से? जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म से संबंधित गुफाएं हैं, ठीक है ना। कहां पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। अगला सवाल देखेंगे, अपभ्रंश शैली का मुख्य विषय क्या रहा है? अपभ्रंश शैली का मुख्य विषय क्या रहा है? इस्लाम एवं सिख धर्म, बौद्ध एवं ब्राह्मण धर्म, जैन धर्म या इनमें से कोई नहीं। अपभ्रंश शैली, चूंकि अपभ्रंश शैली के कई नाम हैं, अपभ्रंश शैली के कई नाम हैं, जैसे जैन शैली, जैन शैली, ठीक है ना, उत्तर पश्चिम शैली, उत्तर पश्चिम भारतीय शैली, या इसको सिर्फ भारतीय शैली भी, उससे सॉरी सिर्फ पश्चिम भारतीय शैली भी कहा जाता है, गुजराती शैली और अपभ्रंश शैली, ये सभी नाम एक ही शैली के लिए है और इसके अलग-अलग नाम अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा दिए गए हैं और अलग-अलग नाम देने के पीछे उनके अलग-अलग तर्क हैं जिनको खारिज करना बहुत आसान नहीं है। जैन शैली, इसको किसने कहा है? पर्सी ब्राउन ने कहा है। पर्सी ब्राउन ने कहा कि ये जैन शैली है और इसका नाम जैन शैली रखना बहुत उचित है, न्यायोचित है, गलत नहीं है, क्योंकि इस शैली में अधिकांशतः जो चित्र बने हैं वो जैन धर्म से संबंधित है। तो जो आपका सवाल था ना, इसका जवाब तो यहीं से मिल गया कि अपभ्रंश शैली का मुख्य विषय क्या है, जैन धर्म है। तो ऑप्शन सी यहां पर सही हो जाएगा। लेकिन हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, उत्तर पश्चिम भारतीय या पश्चिम भारतीय शैली इसको किसने कहा? तो इसके खोजकर्ता जो थे आनंद कुमार स्वामी। आनंद कुमार स्वामी ने कहा कि ये पश्चिम भारत की शैली है और ऐसा इसलिए है क्योंकि इसका जो शुरुआत है वो पश्चिम भारत में ही देखने को मिलता है। लेकिन आप आगे जब देखते हैं इस कला के बारे में और जानकारी लोगों की होती है, तो पता चलता है कि ये भारत के पूर्वी भाग में भी पाया जाता है। जैसे इस शैली का जो सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ है वो कल्पसूत्र है, जिसको खोजने के बाद ही इस शैली की खोज का दावा किया था आनंद कुमार स्वामी ने। और कल्पसूत्र की जो सबसे अच्छी प्रति प्राप्त होती है वो जौनपुर से प्राप्त होती है। कहाँ से? जौनपुर से। और ये उत्तर प्रदेश में, जो कि भारत का पूर्वी भाग है, अपेक्षाकृत अगर आप पश्चिम से देखेंगे तो ये पूर्वी भाग है, हालांकि वो लगभग मिडिल जैसा लगता है लेकिन ये पूर्वी भाग ही है। तो इसका मतलब कि इसका विस्तार सिर्फ पश्चिम में नहीं था, हालांकि इसका केंद्र बिंदु सेंट्रल पॉइंट पश्चिम भारत जरूर था। गुजराती शैली, एनसी मेहता, एक अन्य कला इतिहासकार नाना चमनलाल मेहता ने इसको गुजराती शैली कहा, क्योंकि इसमें बसंत विलास इनको मिल गया था और बसंत विलास का संबंध था गुजरात से। हाँ, ये गुजराती एक साहित्य है बसंत विलास। तो इसको प्राप्त करने के बाद में एनसी मेहता ने कहा कि ये पूरा का पूरा गुजराती शैली है, लेकिन इस बात को नहीं माना गया, ठीक है ना। अपभ्रंश शैली इसको कहा रायकृष्ण दास ने, और सर्वाधिक स्वीकृत मत यही है। रायकृष्ण दास, राष्ट्रीय नहीं, रायकृष्ण दास, रायकृष्ण दास ने कहा कि ये क्या है, अपभ्रंश शैली है, और सबसे ज्यादा स्वीकार किया जाने वाला मत जो है वो यही है, अपभ्रंश शैली रायकृष्ण दास ने कहा। अपभ्रंश का मतलब होता है साथियों टूटी फूटी अवस्था में अगर कोई चीज प्राप्त होती है तो उसको अपभ्रंश कहा जाता है। जैसे संस्कृत का अपभ्रंश हिंदी है। हाँ, तो कोई चीज जब टूटी फूटी अवस्था में प्राप्त होती है तो अपभ्रंश कहलाती है। इसको रायकृष्ण दास ने अपभ्रंश कहा था। तो इसमें अलग अलग तर्क सबके ठीक हैं। जैन शैली भी बिल्कुल आप नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर जैन धर्म के अलावा भी चित्र मिलते हैं। अगर यहाँ पर विकल्प में साथियों बौद्ध को हटा करके जैन लिखा जाए और जैन के साथ ब्राह्मण धर्म लिखा जाए तो ये सवाल डिस्प्यूटेड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बाल गोपाल स्तुति भी मिलेगा, यानी कि अन्य धर्मों के भी आपको यहाँ पर चित्र मिलेंगे, लेकिन मूलतः जो चित्र थे वो जैन धर्म के थे, इसीलिए इस सवाल का सही आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। प्राथमिक रंगों की संख्या कितनी है? प्राथमिक रंगों की संख्या कितनी है? इस सवाल बड़ा सिंपल है, आप सब लोग इसका आंसर जानते होंगे। प्राथमिक रंगों की संख्या कितनी है? ऑप्शन यहां पर बी सही हो जाएगा। प्राथमिक रंगों की संख्या कितनी है साथियों? तीन है। अगला सवाल देखेंगे, फकीर उल्ला खां और मीर हासिम नामक चित्रकार किस मुगल शासक के शासनकाल में थे? फकीर उल्ला और मीर हासिम नामक चित्रकार किस मुगल शासक के शासनकाल में थे? अकबर, बाबर, शाहजहां या हुमायूं? बताइए। उत्तर अगर पता है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, नहीं पता है तो देख करके याद कर लीजिएगा ताकि आगे गलती ना हो। <clears throat> फकीर उल्ला खां और मीर हासिम। साथियों मुगल काल का जो कला है वो शुरुआत कहां से होता है?
बाबर सबसे पहले मुगल वंश की स्थापना करता है, लेकिन इसके पास इतना समय नहीं है कि ये कला को दे पाए। चार साल भारत में रहा, चारों साल युद्ध किया, फिर मर गया, ठीक है ना। लेकिन इसने एक नींव जरूर डाली। इसने बाबरनामा में कुछ चित्रकारों का चर्चा किया जो कि कहाँ के थे, ईरान के थे, उनकी चर्चा की। हाँ, इसका मतलब रुचि इसका था, अगर ये और लंबा जीता तो हो सकता है कला के क्षेत्र में कुछ काम करता। इसके बाद में इनका बेटा गद्दी पर बैठता है और ये भी लड़खड़ाता ही रहता है, लेकिन इसकी भी थोड़ी बहुत रुचि हो गई। जब ये शेरशाह सूरी से हार करके ईरान पहुंचता है तो वहां पर इसकी मुलाकात चित्रकारों से होती है, तो थोड़ा बहुत इसका रुचि हो जाता है। लेकिन इसकी भी सत्ता लड़खड़ाती रही। जो वास्तविक संस्थापक मुगल कला का है वो अकबर है, क्योंकि इसका जो शासन काल है साथियों वो स्टेबल है। क्या है? स्टेबल है। और उसके बाद में जहांगीर आते हैं। जहांगीर की स्थिति में चित्र, जहांगीर के टाइम में चित्रकला की स्थिति बहुत बेहतर हो जाती है और शाहजहां के टाइम में थोड़ा डिक्लाइन होता है और औरंगजेब के टाइम में समाप्त हो जाता है। ये जो दो कलाकारों के नाम लिखे हैं साथियों, ये शाहजहां के टाइम के हैं। किसके? शाहजहां के टाइम के हैं। तो ऑप्शन डी यहां पर सही हो जाएगा। इस सवाल का उत्तर मैं सीधे आपको बता देता तो भी ठीक था, थोड़ा सा ही लंबा व्याख्या हो गया तो रिवीजन एक पूरा हो गया। आगे देखेंगे, जैन शैली को अपभ्रंश शैली के नाम से संबोधित किया। जैन शैली को अपभ्रंश शैली के नाम से संबोधित किया राय कृष्णदास ने, रामविलास शर्मा ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने या पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने। तो ये तो अभी हमने डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले कि जैन शैली को अपभ्रंश शैली किसने कहा था? राय कृष्ण दास ने कहा था। तो ऑप्शन ये सही हो जाएगा। भित्ति चित्रण किस धरातल पर किया जाता है? भित्ति चित्रण किस धरातल पर किया जाता है? कैनवास, ताड़पत्र, दीवार या कागज पर। भित्ति चित्र, भित्ति दीवार का पर्यायवाची होता है, ठीक है ना, दीवार का ही पर्यायवाची भित्ति होता है। तो <clears throat> ऑब्वियस सी बात है, भित्ति चित्रण दीवार पर ही होता है। हम्म तो आप देखेंगे कि भारत में एक लंबी प्रक्रिया रही है भित्ति चित्रण। जितनी प्राचीन गुफाएं वहां पर आपको भित्ति चित्रण खूब देखने को मिलेंगे। तो भित्ति चित्रण आपको अकबर के टाइम में भी देखने को मिलेगा, इनफैक्ट मुगल काल में भी देखने को मिलता है। इसमें होता क्या है कि दीवार पर एक मोटा सा प्लास्टर लगाया जाता है। एक मोटा प्लास्टर होता है, लगभग एक से डेढ़ इंच का प्लास्टर होता है, और उसको लगाने के बाद में उसी के ऊपर चित्रकारी की जाती है। प्लास्टर को लगा करके उसी के ऊपर चित्रकारी की जाती है। अगर पूछे कि भारत में सबसे पहले भित्ति चित्रण कहां पर देखने को मिलता है, तो जोगी मारा की गुफा में। किसमें? जोगी मारा की गुफा में। जोगी मारा की गुफा में सबसे पहले भित्ति चित्रण देखने को मिलता है। लेकिन भारत का सबसे उत्कृष्ट भित्ति चित्रण, सबसे बढ़िया भित्ति चित्रण कहां देखने को मिलता है? अजंता में। कहां पर? अजंता में। अजंता क्या है? भारत की शास्त्रीय कला का जीवंत प्रतिमान है, ठीक है ना, जीवंत प्रतिमान है। तो अजंता की जो कला है भारतीय शास्त्रीय कला मानी जाती है। सबसे उत्कृष्ट भित्ति चित्र यही मिलते हैं। सवाल क्या था कि भित्ति चित्रण किस धरातल पर किया जाता है? दीवार पर किया जाता है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आगे बढ़े, अगला सवाल देखेंगे, मानसो उल्लास नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? मानसो उल्लास नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? जयदेव, बाणभट्ट, इनमें से कोई नहीं, या सोमेश्वर। ये चार विकल्प आपके पास है, बताना है कि मानसो उल्लास ग्रंथ के रचनाकार कौन है। सिंपल सवाल है, simple answer Someshwar, option C सही हो जाएगा, सोमेश्वर। अगला सवाल देखेंगे, कर्णवत रेखाएं कैसा भाव प्रकट करती हैं? कर्णवत रेखाएं कैसा भाव प्रकट करती हैं? क्रोधित होने का भाव, प्रसन्न करने का भाव, इनमें से कोई नहीं, या व्याकुलता। कर्णवत रेखाएं, ठीक है ना, एक तो रेखा होती है एकदम सीधी, इसको सरल रेखा कहा जाता है, हा? सरल रेखा। एक रेखा ऐसी भी तो हो सकती है, इसको कर्णवत रेखा कहा जाता है, हाँ, कर्णवत रेखा कहा जाता है। कर्णवत रेखा साथियों, हाँ, उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव, तो ये व्याकुलता का भाव, किसका भाव? व्याकुलता का भाव प्रकट करती है। कर्णवत रेखाएं किसका भाव प्रकट करती है? व्याकुलता का। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे देखेंगे, गीत गोविंद किसकी रचना है? गीत गोविंद किसकी रचना है? सूरदास, तुलसीदास, बिहारी या जयदेव? बड़ा सिंपल सा सवाल है। गीत गोविंद किसकी रचना है? जयदेव की रचना है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जयदेव। अगला सवाल देखेंगे, कलाकार सामंजस्य उत्पन्न कर सकता है। कलाकार सामंजस्य उत्पन्न कर सकता है रेखाओं से, रंगों से, रूपों से या इन सभी से। कलाकार सामंजस्य उत्पन्न कर सकता है, तो बड़ा सिंपल सा सवाल है, रेखा से भी कर सकता है, रंग से भी कर सकता है, रूप से भी कर सकता है, तो इसलिए ऑप्शन यहां पर डी सही हो जाएगा। आगे देखेंगे, धरातल की बुनावट कहलाती है। धरातल की बुनावट कहलाती है रंग, तान, पोत या सामंजस्य। धरातल की बुनावट, धरातल कैसा बना हुआ है, हाँ, तो वो कैसे आप पता लगाते हैं? छू करके या देख करके। कई बार हमको देख करके लग जाता है कि ये सतह क्या है, खुरदुरा है। कई बार हमको छू करके पता चलता है कि ये सतह बड़ा चिकना है या खुरदुरा है। तो ये पोत से डिसाइड होता है। किस, किससे? पोत से। पोत को अंग्रेजी में टेक्सचर कहते हैं, टेक्सचर। हम्म, तो धरातल की बनावट पोत कहलाती है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। घनाकृतियों के अंतर्गत नहीं आती है ईंट, पुस्तक, सेब या डिब्बा। घनाकृतियों के अंतर्गत नहीं आती है। हाँ, घनाकृतियां क्या होती है? घनाकृतियां पहली बात क्या होती है? थ्री डी फिगर होती है और कुछ इस प्रकार से होती है। तो ये अगर आप देखेंगे ये क्या है, एक प्रकार का घन बनाया हुआ है। हाँ, क्या है? घन है। तो अगर आप बात करेंगे ईंट, ईंट भी एक प्रकार का घन ही होता है, ईंट भी एक प्रकार का घन ही होता है, पुस्तक भी एक प्रकार का घन होता है और डिब्बा भी एक प्रकार का घन होता है, लेकिन सेब घन नहीं होता है। सेब की आकृति कैसी होती है? ये सेब है, ठीक है ना, और सेब जो है साथियों घन नहीं होता है। हाँ, तो इसलिए ऑप्शन सी यहां पर सही हो जाएगा।
अगला सवाल देखेंगे, फ्रेस्को चित्रण विधि क्या है? फ्रेस्को चित्रण विधि क्या है? भित्ति चित्रण की विद्या है, व्यक्ति चित्रण की विद्या है, जेनर चित्रण की विद्या है, या इनमें से कोई नहीं। फ्रेस्को चित्रण क्या है? तो फ्रेस्को साथियों क्या है? भित्ति चित्रण की एक विद्या है। ऑप्शन ये यहाँ पर सही हो जाएगा, ऑप्शन ये सही हो जाएगा। तो इस प्रकार ये पंद्रह क्वेश्चन आपने किए। आपको ये बताना है कि इन पंद्रह क्वेश्चनों में आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। जितने सही हुए कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हुए। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। और जो आपकी नैतिक जिम्मेदारी है लाइक करना और इस ज्ञान को आगे भी बढ़ाना, यानी कि शेयर करना, वो भी आपको करना है। तो फटाफट आप लोग कर लेना। जो साथीगण पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि उनसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। आखिर में जिन लोगों को कंप्लीट नोट्स बुक करना है या क्लास को ज्वाइन करना है, पेड क्लास जिसमें कंप्लीट थ्योरी पढ़ाई जाती है, नीचे नंबर लिखा हुआ है छियानबे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस पर फोन कर सकते हैं या व्हाट्सएप करके भी जानकारी ले सकते हैं। Thank you.